जालोर में भी किसानों को इस बार जिस तरीके से बेमौसम बारिश हुई, किसान बर्बाद हो चुके हैं और फसलें हैं वो चौपट हो चुकी है और किसान अब सड़कों पर उतरे हैं मुआवजे की मांग को लेकर। बड़ी संख्या में किसान यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, उनसे बात करते हैं। पूरी की पूरी जो फसलें हैं वो चौपट हो गई, कितना नुकसान है इस बार बेमौसम बारिश से फसलों को?
सब हंड्रेड परसेंट नुकसान है। जीरा थोड़ा बहुत है तो वो काला पड़ गया है, जो मजदूरी से हंड्रेड परसेंट मान लो बीस परसेंट बचा तो मजदूरी में चला जाएगा। किसान के घर में की नहीं रहने वालो है, आ हालत है किसान की।
कितना नुकसान है, कितने इलाके में फसलों में नुकसान हुआ है, कितनी फसलों में नुकसान है?
सांचौर पूरे क्षेत्र में हंड्रेड परसेंट नुकसान है। तीन चार बार लगातार बारिश हुई, सब पूरे नुकसान हो गया। हर फसल में सौ पटे कुछ नहीं बचा किसान के पास में।
अब किसानों की क्या मांग है?
अब मांग है इसको मुआवजा मिले, कृषि बीमा क्लेम मिले, कृषि आधार मिले। भारी भरकम राशि काट रही कंपनियां और देती कुछ नहीं है तो बीमा क्लेम तो मिलना चाहिए कम से कम, ये हमारी मांग है।
किसानों की क्या मांग है, नुकसान कितना हुआ है और अब किसान आंदोलन की ओर जा रहे हैं तो आगे क्या योजना बनाई है?
रबी फसलों में भारी नुकसान है। अब किसान को तुरंत कृषि आदान अनुदान मिले और समय पर बीमा मिले ताकि कि किसान आबाद रह सके। बाकी किसान जीने का अब कोई सहारा ही नहीं रहा है। अगर समय पर ये व्यवस्था नहीं होती है, कृषि आदान और बीमा नहीं मिलता है तो किसान आत्महत्या की ओर अग्रसर होने के अलावा कुछ बचा ही नहीं है।
किसानों की क्या मांग है, मुआवजे को लेकर किस तरीके से काम कर रहे हैं किसान और फसलों में कितना नुकसान है?
फसलों में कम से कम 80 से नब्बे परसेंट नुकसान है। तीन दिन लगातार बारिश आई और बारिश भी हवा के साथ आई, इससे इसबगोल में तो बिल्कुल कुछ भी नहीं बचा है। इसीलिए आदान प्रदान मुआवजा किसानों को मिले, यही किसानों की मांग है।
क्या किसानों को इस बार किस तरीके से बेमौसम बारिश ने बर्बाद कर दिया, फसलें चौपट हो गई है?
किसान पूरी तरह से बर्बाद हैं और फसल पूरी अस्सी इसबगोल पूरा सौ परसेंट नष्ट है। और जो पहले सरकार ने वादे किए थे दो लाख तक किसानों का कर्जा माफ वो किया जावे।
तो इस बार किसानों को जीरे से बड़ी आस थी और जीरे के साथ इसबगोल से आस थी, लेकिन बेमौसम बारिश ने किसानों की जो सपने थे उन्हें पूरी तरह बर्बाद कर लिया, फसलें चौपट हो गई और अब किसान सड़कों पर उतरे हैं मुआवजे की मांग को लेकर। और प्रदेश सरकार से किसानों को बड़ी आस है कि उन्हें मुआवजा मिले ताकि जो कर्ज इन्होंने बैंकों से किसानों ने लिया था वो चुका सके। Lunaram, first India news, Jalore.